स्तुति महिमा ईशु प्रभु जी गाते आते हैं तुझ पास jeevan jal के प्यास एक ही तो है आस जग निर्माता मुक्तिदाता jeevan jal देखा jeevan jal देखा jeevan jal देखा।
प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम पर प्रेम भरा नमस्कार। प्रभु की आसीम करुणा से पिछले पाँच साल से शुभ संदेश चैनल द्वारा प्रस्तुत किए इस jeevan jal कार्यक्रम में आपका स्वागत करते हैं। यह कार्यक्रम बहुत प्रियजनों के जीवन में प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करके उद्धार पाने और मसीह जीवन के लिए एक आशीष का कारण हो गया है। प्रभु की महिमा हो। परमेश्वर का वचन कहता है, क्या ही धन्य है हर एक जो यहोवा का भय मानता है और उसके मार्गों पर चलता है। यही इस jeevan jal कार्यक्रम का उद्देश्य है कि आप अपने परिवार के साथ परमेश्वर के वचन में सच्चाई का मार्ग एवं प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास के द्वारा सच्चाई का जीवन अनुभव कर सके। आपके और आपके परिवार का उद्धार और आशीष का कारण ठहरे, यही हमारी प्रार्थना है। इस कार्यक्रम का लाभ उठाते हुए आप इस विषय में जरूर अपने पड़ोसी और प्रियजनों के सूचित करें। साथ ही करस्पॉन्डेंट के माध्यम द्वारा मराठी, हिंदी और अंग्रेजी भाषा में बाइबल का अध्ययन भी कर सकते हैं। प्रभु का वचन सुने और आशीष पाए। आमीन।
jeevan jal कार्यक्रम देखने वाले सभी दर्शकों को जगत के उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में नमस्कार। यूहन्ना अध्याय सात और पद सैंतीस में पवित्र शास्त्र वचन में ऐसा लिखा हुआ है, यीशु ने लोगों को पुकार कर कहा, यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए। जो मुझ पर विश्वास करेगा उसके हृदय में से जीवन के जल की नदियाँ बह निकलेंगी। क्या आप जीवन में प्यासे हैं या सच्चाई की तलाश में हैं? प्रभु यीशु मसीह आपकी प्यास को बुझाना चाहते हैं, आपके सवालों के जवाब देना चाहते हैं। तो आइए आज परमेश्वर के संदेश को सुनने से पहले अपने मनों को तैयार करें।
भाई और बहनों और मेरे नन्हे मुन्ने दोस्तों, नौजवानों, क्या हाल है आपका? आज शाम एक बार फिर हमारी मुलाकात कि हम अपने परवरदिगार, हमारे खुदावंद, हमारे परमेश्वर के बारे में एक और झलक आपको मिल सके। कहाँ से मिले? परमेश्वर के वचन से। आ, दोस्तों, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आ, शायद आपने कभी सब्जी खरीदी है जाकर? मार्केट गए हैं कभी आप? और मार्केट में जब आप जाते हैं, अलग-अलग चीज़ें लोग खरीदते हैं, जैसे सब्जियां, आलू, मटर, गोभी, गाजर, पालक, अलग-अलग किस्म की चीज़ें लोग खरीदते हैं, फ्रूट खरीदते हैं, फिर जाते हैं अपने लिए बड़े अच्छे अच्छे ड्रेस खरीदते हैं। ख़ास तौर से अभी क्रिसमस सीज़न है और लोग खूब अच्छी अच्छी चीज़ें लोग खरीद रहे हैं, खूब भीड़ है मार्केट में और लोग खूब डिस्काउंट दे रहे हैं, सीजनल डिस्काउंट, ये डिस्काउंट, वो डिस्काउंट, और लोग जाते हैं कहाँ? मार्केट में सामान खरीदने के लिए। और मैं देखता हूँ हर एक चीज़ का एक स्पेशल, अ, प्राइस टैग लगा है, एक मोल है उसका, एक मूल्य है, एक स्पेशल प्राइस है। तो लोग जाते हैं, इधर उधर जाते हैं और कोशिश करते हैं कि सबसे अच्छी प्राइस कहाँ मिल जाए उनको। जैसे आप जानते हैं 50 से 60 रुपए किलो प्याज है, और आप जब मार्केट में जाते हैं आप तो बोलते हैं अरे 50 किलो, अगर कोई बोलते 40 किलो, 40 किलो प्याज, अच्छे प्याज, लोगों की भीड़ लग जाती है, क्योंकि लोग चाहते हैं स्पेशल रेट में अच्छी चीज़ मिल जाए। लोग जाते हैं अमेजोन, फ्लिपकार्ट, ऐसी ऐसी जगह में जाते हैं, अरे देखो discount, special discount, mobile phone, ये वो, जैकेट, पैंट, शर्ट, कपड़े, जूते, घड़ियाँ, लोग ऐसी ऐसी चीज़ें खरीदते हैं, होम अप्लायंसेस। लोग वेट करते हैं कोई स्पेशल धमाका सेल हो जाए और एकदम जाके वो सामान खरीदना चाहते हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आप मार्केट में यूं खड़े हो जाएं शो विंडो में और हर एक चीज़ की एक प्राइस लगी एक मॉल के अंदर, और आप यूं करके खड़े हैं और आगे आपके एक ब्लैक कार्ड लगा हुआ है, एक बोर्ड लगा हुआ है और उसमें रुपीस डैश, रुपए डैश, कुछ लिखा ही नहीं है, आप अपनी प्राइस क्या डालेंगे उसके लिए? हैं, दुनिया क्या प्राइस लगाएगी आपको? कहते हैं, कहते हैं भाई साहब, आ, कि जब आदमी मर जाता है, जब आदमी की मौत हो जाती है, तो उसके जो, आ, मूल्य है, उसकी जो प्राइस है, जब आप अपना पोटेशियम, कैल्शियम ये सब चीज़ें निकाल लो एक मरे हुए आदमी से, तो मुश्किल से 7 रुपये या 14 रुपये हमारे पिताजी कहते थे, इन्फ्लेशन से और भी कम हो गया है। जब आदमी मर जाता है तो उसकी कोई कीमत नहीं रहती। हाँ, मैं सच कह रहा हूँ। आप सोचिए कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारे जब पिताजी गुजर गए तो, और हमारी माताजी जब गुजर गई, हम उनसे बेहद मोहब्बत करते हैं, पर वो जब गुजर गए तो एकदम लोग कहते हैं दफनाना है इनको जाके, एकदम उनकी बॉडी लेकर हमने दफना दी कब्रिस्तान में जाकर। हमारा फंक्शन हुआ और वो हमने कर दिया।
इतना बेशकीमत, इतने प्यार लविंग हमारे पेरेंट्स, उनको हमने दफना दिया, मिट्टी मिट्टी में मिल गए, मिट्टी के पुतले हम। आप कहेंगे क्या कीमत है यार आप, लोग सोचते हैं हम बिल्कुल बेकार किस्म के लोग हैं, फेलियर हैं। दोस्तों, क्या आप में से भी वही हैं जो आज ये प्रोग्राम देख रहे हैं कि आप सोचते हैं कि भाई आप बेकार हैं, यूजलेस हैं, फुलिश हैं, आपको बिल्कुल लाइफ में कुछ आपकी वर्थ नहीं है, आपका कोई मूल्य नहीं है लाइफ में, और लोग आपको सबसे बेवकूफ, उल्लू, गधा समझते हैं। दोस्तों, क्या आप उनमें से हैं जो सोचते हैं क्या रखा है जिंदगी में यार, जिंदगी बेकार है, क्या रखा है जिंदगी में? दोस्तों, मैं बताना चाहता हूं कि परमेश्वर ने आपको अपने स्वरूप में बनाया है। आप बेशकीमत है, भयंकर रूप से और भयभीत रूप से परमेश्वर ने अद्भुत रीति से आपको बनाया है। बाइबल की बड़ी खूबसूरत वर्स है, यहाँ पे लिखा हुआ है, साम 139 में लिखा है कि you are fearfully and wonderfully made. आप ऐसे हो, एक ही हो इस दुनिया में। हाँ, जो भी दुनिया को बोलना बोलने दो, जो भी कहना चाहते हैं आपके लिए कहने दो, पर आप अनमोल हैं। You are precious, you are special. आप जैसा इस 7 बिलियन की आबादी में दुनिया की और कोई नहीं है। आप स्पेशल हैं। There is no one like to you. आप इकलौते हैं इस दुनिया में, आप जैसा और कोई नहीं। ठीक है, हम शक्ल हो सकते हैं, बिल्कुल आपके भाई बहन हैं और या आपके जुड़वा भाई बहन हो, या आप सोचे कि मेरे हम शक्ल हैं, कोई बात नहीं, हम शक्ल क्यों ना हो, पर आपका डीएनए और आपका ये अंगूठा, ये देख रहे हैं, थंब इंप्रेशन सबसे यूनिक है। आपके आंखों का कोरोना अंदर सबसे यूनिक है। आप जो खुद हैं सबसे यूनिक है, आप जैसा और कोई नहीं है इस पूरी दुनिया में। आप बेशकीमत है, अनमोल हैं। You are special in the eyes of God, और आप अनमोल हैं। दोस्तों, मैं यही बताना चाह रहा हूं, आज शाम आपको इनकरेज करना चाहता हूं और बताना चाहता हूं। तो ब्रदर, आपकी प्राइस क्या है? दुनिया कुछ भी समझे आपको, परमेश्वर की नजर में आप अनमोल है। बिल्कुल वैसे ही जैसे एक आर्टिस्ट है ना, उसने एक पेंटिंग बनाई, बड़ी जबरदस्त पेंटिंग बनाई। वो कलाकार, वो आर्टिस्ट ही जानता है उस कैनवस, उस पेंटिंग की असली कीमत। वैसे ही परमेश्वर ने आपको रचा है, परमेश्वर ने आपको बनाया है, परमेश्वर ने आपको एक जीवित प्राणी बनाया है। आपको पता है, आदम को अपने हाथों से बनाया, रचा, और फिर उसके नक्तों में सांस फूकी और उसको एक जीवित प्राणी बनाया। हम उत्पत्ति में पढ़ते हैं, आप पढ़ सकते हैं उसको।
और फिर हवा को बनाया परमेश्वर ने, उसकी पसली को लेकर, और दोनों को साथ रखा उस बगीचे में, पर उन्होंने पाप किया और परमेश्वर की नज़र से, परमेश्वर की हजूरी से दूर हो गए वो। दोस्तों, परमेश्वर ने आपको रचा है, वो आपका कलाकार है, वो आपका बनाने वाला है, वो आपका मूल्य जानता है, दुनिया नहीं जानती, वो आपको जानता है। इससे पहले कि आप पैदा हुए, परमेश्वर ने आपको रचा है, आपको जाना है। जब माँ के गर्भ में थे आपको वो जानता था, एक एक हड्डी जानता है, आपका एक एक मेंबर उसकी किताब में लिखा है। और दुनिया की नींव रखने से पहले वो आपको जानता है, वो खुदा है, वो परमेश्वर है। हम लोग बड़े अच्छे अच्छे सूट पहनते हैं, बड़े अच्छे ड्रेसेस पहनते हैं, डिजाइनर ड्रेसेस लोग कहते हैं, बड़े लाखों रुपए के लोग कपड़े पहनते हैं, स्पेशल बनाते हैं लोग, क्या-क्या चीज़ें उसमें होती हैं। दोस्तों, अरमानी हो या बड़े फैशन डिजाइनर हो, कोई भी क्यों ना हो, पर आपको पता है आपको किसने बनाया है? उस अल्फा और ओमेगा ने, उस परमेश्वर ने जिसने पूरे भूमंडल को अपने एक शब्द में चलाता है। वो खुदावंदों के खुदावंद, शहंशाहों के शहंशाह, प्रभुओं के प्रभु खुदावंद यीशु मसीह ने आपको रचा है, आपको बनाया है। वो जानता आपकी असली कीमत क्या है। दोस्तों, आज शाम मैं यही बताना चाहता हूं आपको कि परमेश्वर ने आपको रचा है अपने स्वरूप में। वो आपका कुम्हार है और हम वो मिट्टी के बर्तन हैं। वो हमसे इतना प्यार करता है। दोस्तों, समझाने के लिए मैं एक दृष्टांत आपको बताना चाहता हूं। बहुत, मुझे बहुत अच्छा लगती है दृष्टांत। It's a beautiful parable. दृष्टांत का मतलब एक स्वर्गीय अर्थ को एक साधारण रोजमर्रा की कहानी में समझाना। प्रभु यीशु मसीह बेखूबी इसको बड़े अच्छी तरह लोगों को समझाया करते थे। प्रभु यीशु मसीह ने मत्ती के इंजील में, सुसमाचार में, उसके तेरहवें अध्याय में और फोर्टी फिफ्थ वर्स में यूँ लिखा है। वो क्या लिखा है मैं आपको बताना चाहता हूं, और मैं जब भी पढ़ता हूं उसको ना बड़ा हैरान हो जाता हूं कि ये किस तरह का शख्स है, किस तरह का इंसान है। सुनिए, आप भी बड़े हैरान होंगे, शायद आप जानते हैं इसको, फिर भी मेरे साथ पढ़िए। शायद आज कोई ये प्रोग्राम, ये ब्रॉडकास्ट देख रहा है। ये दोस्तों, मेरे प्रिय मित्र, शायद ये कहानी, ये दृष्टांत आपके लिए है। प्रभु यीशु मसीह ने यूँ फरमाया, फिर स्वर्ग का राज्य एक व्यापारी के समान है जो अच्छे मोतियों के खोज में था। दोस्तों, कल्पना कीजिए, तसव्वुर कीजिए मेरे साथ, एक ऐसा सौदागर है, एक ऐसा व्यापारी है जो मोतियों को ढूंढ रहा है। मोती, आपको पता है मोती कैसे बनते मोती? जो समुंदर की तले में एक ऑयस्टर नाम का एक जीव है, उसके अंदर एक जर्रा, एक, एक जर्रा कंक अंदर चला जाता है, कंकड़, एक जर्रा, और वो जब मिट्टी का जर्रा अंदर चला जाता है बिल्कुल ऐसे ही जैसे आपकी आँख में जब कुछ चला जाता तो अचानक पानी बहता और आप यूँ करके मसलते हो, बड़ी तकलीफ होती है। बिल्कुल उस ऑयस्टर को बड़ी तकलीफ होती है जब अंदर वो ज़र्रा मिट्टी का चला जाता तो उसके अंदर से भी एक एक्सक्रीटा निकलता है, एक लिक्विड निकलता है जो उसके उस छोटे से ज़र्रे के ऊपर लगता रहता है, लगता है सालों साल, सालों साल वो पीड़ा में होता है, तकलीफ में होता है। पर जितने साल और जितनी पीड़ा और जितने आँसू उसके, उतना ही खूबसूरत वो मोती होता है। और ख़ास तौर से मोती अलग-अलग किस्म के होते हैं। ये सौदागर के पास भी बड़े-बड़े मोती होंगे, अच्छे काले मोती, ब्राउन कलर के मोती, अलग-अलग किस्म के पिंक कलर के मोती, टेक्सचर्ड मोती, अलग-अलग पैटर्न होता है उसमें। पर सबसे बेशकीमत और खूबसूरत मोती होते हैं सफ़ेद मोती, दूध की तरह सफ़ेद। ऐसे मोती जो बेशकीमत होते हैं और बड़े खालिस होते हैं, परफेक्ट राउंड होता है उनका। और लोग बड़े, लेडीज़ बड़े अच्छी तरह अपने बुंदे बनाते हैं और बड़े अच्छे अच्छे अपने नेकलेस बनाते हैं और बड़ी अच्छी तरह घूमते हैं और बड़े खूबसूरत लगते हैं वो मोती। और लोग बड़े बड़े पैसों के बेचते हैं ये जौहरी लोग और ये ज्वेलर्स। और ये सौदागर मोतियों का सौदागर था, पूरे दुनिया में ढूंढ रहा है वो, कभी इधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है, कभी वहां जा रहा है, कभी यहां जा रहा है, ढूंढ रहा है। क्या ढूंढ रहा है भाई? क्यों ढूंढ रहे हो भाई? आपके पास इतने मोती है, ये मोती ढूंढने का क्या फायदा है आपको? नहीं, उसको एक खास, एक स्पेशल, एक अनमोल, बेशकीमत मोती की तलाश थी। दोस्तों, आज शाम भी वो सौदागर ढूंढ रहा है, कभी इधर कभी उधर, और इस ब्रॉडकास्ट के द्वारा, इस प्रोग्राम के द्वारा वो ढूंढ रहा है। शायद कहीं वो आप तो नहीं कहीं। एक मिनट, आगे बढ़ते हैं हम, देखते हैं क्या करता है वो। आगे बढ़ते हैं, खोज रहा है, ढूंढ रहा है। और मैं बताना चाहता हूं मेरे, अ, मित्रों कि 2020 साल हो गए हैं सौदागर को, वो अभी भी ढूंढ रहा है, वो ढूंढ रहा है, वो तलाश कर रहा है उसके उन खोए हुए मोतियों को, वो बेशकीमत मोतियों की तलाश में है वो, और वो ढूंढ रहा है, ढूंढ रहा है इस दुनिया के भरे बाजार में, इस पाप भरे बाजार में, इस अंधकार में वो एक लाइट बन के ढूंढ रहा है, ढूंढ रहा है, कभी यहां जा रहा है, कभी वहां जा रहा है। भाई और बहनों और मेरे नौजवान दोस्तों, देखते आगे क्या होता है। तो यहां लिखा है 46 वर्ष में, मत्ती के 13वें अध्याय में, जैसे मैंने बताया, जब उसने एक बहुमूल्य मोती देखा, जब उसे एक बहुमूल्य मोती मिला, मिल गया, जिसकी तलाश में था वो उस सौदागर को मिल गया। और जब मिला तो उसने क्या करा, अरे क्या लिखा है इसमें, उसने जाकर अपना सब कुछ बेच डाला।
सब कुछ, ही सोल्ड एवरीथिंग, एवरीथिंग। क्या करा भाई आपने? और उससे मोल ले लिया। कमाल है, अपना सब कुछ बेच डाला और उसे मोल ले लिया। अरे सौदागर साहब, क्या करा आपने भाई? क्या देखा आपने इस मोती में? आपने अपना सब कुछ बेच डाला। यही तो लिखा है इसके अंदर खुदा के कलाम में कि आपने अपना सब कुछ बेच डाला। सौदागर जी, है व्यापारी साहब, क्या करा आपने? शायद आपके मकान होंगे, जरूर होंगे, अमीर आदमी, बिजनेसमैन है, अपने मकान बेच डाले अपने और अपनी जमीनें बेच दी और बहुत सारे मोती होंगे, उम्र भर की कमाई, सारे मोती बेच दिया आपने और, और आपने घर के सारा सामान बेच दिया, फर्नीचर बेच दिया, कर्टन बेच दिए, किचन का सामान बेच दिया और शायद अपनी वाइफ के जेवर बेच दिए, कपड़े बेच दिए और जो आपके तन में है वही कपड़ा आपके पास है, सारा पैसा बटोर के सब कुछ नीलाम कर दिया, घर बेच दिए, घोड़ा गाड़ी सब जो भी कुछ आपका था सब कुछ बेच दिया आपने, कंगाल हो गए। क्या दीवानगी है सौदागर साहब, व्यापारी जी, क्या करा आपने? दर्शकों, मेरे प्रिय मित्रों, आप भी सोच रहे होंगे कि क्या पागलपन है, एक अनमोल बहुमूल्य मोती के लिए खुद कंगाल हो जाओ, खुद बर्बाद हो जाओ। हाय, क्या है ये? ये क्या प्यार है? ये मोतियों की क्या दीवानगी है? सौदागर जी, मेरे समझ के बाहर है। आप खुद सड़क पे आ गए, कंगाल हो गए, सब कुछ लुटा दिया, लुट गए आप उस मोती के लिए। क्यों? क्यों? अगर सौदागर साहब मेरे सामने होते, दर्शकों, अगर वो मेरे सामने होते तो उनके चेहरे पे एक मुस्कुराहट आती है। और वो जो मोती है ना, अपना जो उसने सब कुछ बेच के, सब कुछ बेच के जो हासिल किया है ना, उसने शायद अपने दिल के पास, सीने के पास रख के, अगर सौदागर साहब मेरे सामने होते और मैं ये प्रश्न पूछता, भाई साहब क्यों करा, क्यों करा आपने, तो वो ये कहते, तो वो ये कहते क्योंकि मैं इससे बहुत प्यार करता हूँ, मेरा दिल आ गया था इस पे, ये मेरा है, ऐसा और कोई नहीं है, मेरे कई सालों के एक्सपीरियंस से ऐसा मोती मैंने नहीं देखा, ये अनमोल है, ये मोती, ये बेशकीमत है, कोई कीमत इसके लिए कम नहीं, मैंने इसको हासिल कर लिया है, ये मेरा हो गया है, ये मेरा है, ये मेरा है। दोस्तों, दोस्तों मैं सच कह रहा हूं, मैं बताना चाहता हूं कि वो सौदागर 2020 साल से ढूंढ रहा है आज भी। और वो सौदागर कौन है? वो हमारा खुदावंद यीशु मसीह है। वो है वो सौदागर जो अपने स्वर्गों को छोड़कर, अपनी महिमा को छोड़कर, अपने, अपने सिंहासन को छोड़कर वो इस पापी जगत में आया 2020 साल पहले। वो आया इमैनुअल बनके, परमेश्वर हमारे संग। वो उसने मानव चोला पहना, वो इंसान बना, वो आया, वो आया इस पाप के बाजार में, इन पाप की गलियों में, इस अंधकार में। वो जो दस हजारों में से हसीन है, वो आया। वो परमेश्वर आया जिसने पूरी भूमंडल की रचना की है। वो खुदावंद आया जो अल्फा और ओमेगा है और आदि और अंत है। वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर, वो परमेश्वर जिसने आपको और मुझे रचा है, वो आया। वो आया जिसने हर एक सितारे को अपने नाम से बुलाता है और वो समुंदर उसकी आज्ञा से अपना तट नहीं छोड़ता, अपनी साहिल को नहीं छोड़ता। वो खुदावंद, वो परमेश्वर देहधारी हुआ, इंसान बन के आया। क्यों आया? सौदागर बन के आया। क्यों आया? उसने अपने स्वर्गों को क्यों छोड़ा? अपनी महिमा को क्यों छोड़ा? इंसान क्यों बना खुदावंद? वो परमेश्वर इंसान क्यों बना? वो आप हैं दोस्त, वो अनमोल मोती आप हैं। हाँ, सचमुच वो आप हैं। वो अनमोल बेशकीमत बहुमूल्य मोती आप हैं। उसने आपको रचा है, अपने स्वरूप में बनाया है, आपसे बेइंतहा मोहब्बत करता है। कोई भी कीमत देने के लिए वो रेडी थे। और खुदावंद यीशु मसीह ने क्या सोने चांदी से हमें खरीदा है? नहीं, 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 पतरस बताता नहीं, सोने चांदी से नहीं, नाशवान है वो भाई, अपने बेशकीमत लहू से। हाँ, बाइबल बताती है, पौलुस खुदा की आत्मा में होके बताता है, पहला कुरिन्थियों 6 और 20 में, we are bought with a high price. उसने हमें एक बड़ी कीमत चुकाकर हमें खरीदा है। दोस्तों, उस पाप के गुलामी से, उस पाप के बाजार में शैतान की गुलामी कर रहे थे हम, उसने एक बड़ी कीमत दी है। वो क्या है कीमत दोस्तों? उसने सलीब पर आपके गुनाह और मेरे गुनाहों की खातिर कीले ठुकवा ली, सर पे कांटों का ताज, उसके दाढ़ी के बाल नोच दिए, उसके पीठ को कोड़े मार मार के, 39 कोड़े मार मार के उसको लहू लुहान कर दिया। उसका चेहरा ऐसा बिगड़ गया, बाइबल बताती है जिसका कभी इतना बिगड़ा ना हो। वो जो दस हजारों में हसीन है, उसका चेहरा बिगड़ गया। उसने अपने लहू का एक एक कतरा बहा दिया हमारे लिए। उस पर थूका गया, बेइज्जत किया गया, पर उसने अपना मुंह नहीं खोला। वो गया कलवरी के उस पहाड़ पर सलीब उठाकर, हमारे गुनाहों को उठाकर, जो क्रूस पे कुर्बान है वो मेरा मसीहा है, हर जख्म जो उसका है वो मेरे गुनाह का है, आपके गुनाह का है। वो गया वो कीमत चुकाने। क्यों? क्योंकि उसका प्यार था हम पे, वो हमें हासिल करना चाहता था। वो नहीं चाहता था कि हम नाश हो जाएं। परमेश्वर ने इस जगत से बेइंतहा प्यार किया कि उसने अपना इकलौता पुत्र प्रभु यीशु मसीह दे दिया, ताकि जो कोई, दोस्तों हाँ मैं आपसे बात कर रहा हूं, सिस्टर मैं आपसे, भाई मैं आपसे, अंकल मैं आपसे बात कर रहा हूं, दोस्त आप जो निराश बैठे हो मैं आपसे बात कर रहा हूं, मैं उससे बात कर रहा हूं जो सोच रहा है कि मेरी कोई कीमत नहीं इस दुनिया में, आपसे कोई प्यार नहीं करता, मैं मानता हूं, पर एक है, वो खुदा है, वो हमारा प्रभु यीशु मसीह है जो आपसे इतना प्यार करता है। वो नहीं चाहता कि आप नाश हो जाएं, परंतु अनंत जीवन पाए अगर आप विश्वास करोगे उस पर। दोस्तों, परमेश्वर आपसे बेइंतहा मोहब्बत करता है। आप है वो अनमोल मोती, आप जैसा और कोई नहीं है। बाइबल बताती है ये जो अंदर जो आत्मा है इन मिट्टी की दीवारों में परमेश्वर ने रखा है। This is the jewel in the muddy walls, your soul which is one of a kind. There is no one like to you and God loves you. परमेश्वर आपसे प्यार करता है। वो नहीं चाहता कि आप नाश हो जाएं, नरक में जाओ, क्योंकि जो पाप की मजदूरी मृत्यु है और वो दंड प्रभु यीशु मसीह ने उठा लिया। प्रभु जी क्या देखा आपने मुझ में, क्या देखा? मैं क्या मोती हूं? नहीं, मैं तो पत्थर हूं, मिट्टी हूं, बेकार हूं, यूसलेस हूं, मैं आपका, मैं गुनहगार हूं, मैं पापी हूं, फिर भी आप मुझसे प्यार करते हो, फिर भी आप मुझसे प्यार करते हो प्रभु। क्यों प्रभु? क्या देखा? ये दीवानगी, ये प्यार मुझसे, सौदागर की तरह आप आए ढूंढने के लिए मुझको, आपने सब कुछ छोड़ दिया। बाइबल बताती है फिलिप्पियों की पुस्तक दूसरे अध्याय में वो कंगाल हो गया, शून्य हो गया। क्यों? ताकि हमें हासिल कर ले। क्या कीमत चुकाई उसने। मेरे प्रिय मित्रों, मैं आपसे विनती करता हूं, उस सौदागर को अपना लो, उसने कीमत चुका दी है। अपना दिल उसको दे दो, अपना दिल दे दो। एक शख्स थे, वो गोताखोर थे।
तो वो उसका नाम राम भाव था। मेरे पिताजी ने कहानी सुनाई थी। वो पानी में जाता था, वो पुराने वक्तों की बात है, ऑक्सीजन नहीं था, सांस रोक के जाते थे वो, उनकी ट्रेनिंग थी। समुंदर की गहराइयों में जाके मोती लाते थे, उसका, उसको बेच के अपना गुजारा करते थे। वो गरीब लोग थे, मछुआरे थे। एक दिन किसी सौदागर को पता चला है, बिजनेसमैन को, कि एक खास मोती राम भाव के पास है। बात ऐसे फैल गई, वो पहुंचे उसकी कुटिया में। उसने कहा, सर क्या मैं मिल सकता हूँ आपको, क्या मैं देख सकता हूँ उसको? उसने कहा, भाई ये मैं मोती नहीं दिखाऊंगा आपको। क्यों भाई? बाद में बड़ा उसको रिक्वेस्ट करी तो राम भाव लेके आया वो मोती। बुजुर्ग हो गया, बूढ़ा आदमी है अब। वो जब मोती लेके आया, उसने कहा, सर आप ज़बरदस्ती कर रहे हैं तो मैं बता रहा हूँ, ये देखिए। उसने वो मोती दिखाया उसको। वाह क्या मोती था वो, बेशकीमत मोती, लाल कपड़े में रखा हुआ था उसने, एक संदूक में, एक डब्बे में। उसने कहा ये मोती, वो जो बिजनेसमैन है इसने देखा, उसकी आंखें इतनी खुल गईं। कहता क्या मोती है, मैंने इतना बड़ा मोती कभी देखा ही नहीं। कहता है इसका कोई मूल्य नहीं है, आप इसको खरीद नहीं पाओगे। कहते क्यों? कह रहा मेरा बेटा जब जवान था उसने बोला पिताजी मैं ऐसा मोती लेके आऊंगा जो रहती दुनिया तक एक यादगार बन के रह जाएगा। कहता बहुत देर पानी में रह गया वो, बहुत देर पानी में रह गया। और जब वो ऊपर आया उसके हाथ में ये मोती था और उसकी सांस टूट चुकी थी और उसने दम तोड़ दिया। मेरे बेटे की जान है इसमें, उसने कहा मेरे बेटे की जान है। उसने अपनी जान देकर इस मोती को हासिल किया है समुंदर के उस सागर के उस, उस गहराइयों से। इसकी कोई कीमत नहीं है। दोस्तों सचमुच राम भाव को समझ थी कि क्या कीमत है इसकी, क्योंकि उसकी बेटे की जान थी इसमें। दोस्तों सोचिए प्लीज, आप अपने आप को देखिए क्या कीमत है आपकी। परमेश्वर के पुत्र प्रभु यीशु मसीह ने बहुत बड़ी कीमत चुकाई है अपनी जान देकर आपको बचाने के लिए, उस, उस पाप के सागर से आपको निकालने के लिए उसने अपनी जान दी और तीसरे दिन जी उठा प्रभु यीशु मसीह। वो जीवित है जो तीसरे दिन जी उठा, आज भी कब्र खाली है। उसको दफन कर दिया पर तीसरे दिन कब्र उसको रोक नहीं पाई और प्रभु यीशु मसीह जी उठे और जीवित ही स्वर्ग में गए और उनका वादा कि देखो मैं लौट के आऊंगा। दोस्तों वो आपसे प्यार करता है, अपना दिल दे दो ना उसको, वो बेहद प्यार करता है और एक दिन वो आ रहा है, अपने मोतियों को लेकर आएगा। आप भी शामिल होंगे उसमें, मैं भी होऊँगा और वो सब होंगे जिन्होंने उस पर अपना ईमान, अपना विश्वास रखा है और अपने गुनाहों से तौबा की है। भाइयों और बहनों, मेरे अजीज़ों, मैं आपसे विनती करता हूँ, अपना दिल उसको दे दो और आज उद्धार पालो। पाप की मजदूरी मृत्यु है, परंतु परमेश्वर का वरदान प्रभु यीशु मसीह के द्वारा अनंत जीवन है। ये वरदान ले लो, ये गिफ्ट ले लो, रिसीव कर लो। वो ढूंढ रहा है आपको, ढूंढ रहा है, ढूंढ रहा है, ढूंढ रहा है। आज शाम किसी को पाएगा वो? उसने कीमत चुका दी है। पुकारो उसकी ओर और उद्धार पालो। God bless you.
अगर परमेश्वर ने इन वचनों के द्वारा आपसे बात की है और आप इस विषय पर अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या किसी भी प्रार्थना के विषय को बांटना चाहते हैं तो निस्संदेह हमसे संपर्क करें। हमारा पता jeevan jal, Navbhavna बिल्डिंग, 422, SVS road, post box number 19161, Prabha Devi, Mumbai 400025। प्रार्थना एवं मुफ्त बाइबल करस्पॉन्डेंस कोर्स के लिए हमें संपर्क करें। अपना नाम और पूरा पता तुरंत एसएमएस करें। मोबाइल नंबर 771065115, लैंडलाइन नंबर 022 2422 1842, email ID gospel broadcast at the rate Yahoo dot com, web address W W W dot L W G B dot O R G, YouTube address jeevanjal T V at the rate YouTube. jeevan jal कार्यक्रम को हर सोमवार और बुधवार शाम साढ़े छः बजे और हर शनिवार रात नौ बजे आप इसी चैनल पर देख सकते हैं। और Living Waters English programme Goodnews channel पर हर शुक्रवार शाम साढ़े छः बजे देख सकते हैं। धन्यवाद।